करवन में जो पहला सत्र हुआ था उसके आखिर में एस समस्त ने एक बहुती गर्मापुर्ण फैसला लिया था और वो फैसला था नारी शक्ति बंदन अधिनियम और उसके बाद 26 जनवरी को भी हमने देखा किस प्रकार चे देश ने करतव्य पत पर नारी शक्ति के सामर्थ को नारी शक्ति के सावरिय को नारी शक्ति के संकल्प की शक्ति को अनुभर दिया और आज बजेट सत्रका आरंब हो रहा है तब राश्पती द्रवपदी मुर्मुजी का मारदर्शन और कल निर्मला सितारामंजी के द्वारा इंट्रिम बजेट एक प्रकार से यह नारी शक्ति के साक्षातकार का परवा है साथियों मैं आशा करता हूँ कि गत दस वर्ष में जिसको जो रास्ता सुजा उस प्रकार से संसद में सबने अपना अपना कार्य किया लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि जिनको आदतन हुर्दन करने का स्वभाव बन गया है जो आदतम लोकतांत्रिक मुल्यों का चीर हरान करते हैं ऐसे सभी मान्य सांसद आज जब आखरी सत्र में मिल रहे हैं तब जरूर आत्मन निरिक्षण करेंगी कि दस साल में उन्होंने क्यों किया अपने संसदी ख्षेत्र में भी सो लोगों को पूछ ले किसी को याद नहीं होगा किसी को नाम भी पता नहीं होगा जिनोंने इतना हुर्दंग हो अल्ला किया होगा लेकिन विरोद का स्वर्थ तीखा क्यों नहीं हो आलोचना तीखी से तीखी क्यों नहीं हो लेकिन जिसने सदन में उत्तम विचारों से सदन को लाभानमित किया होगा उनको बहुत बड़ा वर्ग आज भी याद करता होगा आने वाले दिनों में भी जब सदन की चर्चाएं कोई देखेगा तो उनका एक एक शब्द इतिहास की तवारिख बन करके उजागर होगा और इसलिए जिन्होंने भले विरोप्ता किया होगा लेकिन बुद्धी प्रतिभागा दर्शन कराया होगा देश के सामान ने मानवी के हीतों का कंसन दिखाया होगा हमारे खिलाब टीके से तिखी प्रतिग्या की होगी उसके बावजुद भी बावश्य मानता हूं कि देश का एक बहुत बड़ा वर्थ लोकतंत्र प्रेमी सभी लोग इस व्यहवार की सराना करते होंगे लेकिन जिनोंने सिर्फ और सिर्फ नकारात वक्ता हुर्दंग शरारत प्रूने वहवार यह जो किया होगा उनको शायद ही को याद करें लेकिन अब यह बजेट 17 आउसर है पस्चाताप का भी आउसर है कुछ अच्छे फुट्प्रिंट छोड़ने का भी अउसर है तो मैंसी सभी मान्य साउसदों से आगर करूंगा कि आप इस अउसर को जाने मत दीजिए उत्तम से उत्तम परफॉर्म कीजिए देश हीत में उत्तम से उत्तम अपने विचारों का लाप सदन को दें और देश को भी उत्साव और उमंग से भर दें मुझे भी स्वास हैं आप तो जानते ही हैं कि जब चुनाव का समय निकट होता है तब आम तोर पर पूर्ण बजट नहीं रखा जाता है हम भी उसी परंपरा का निर्वा करते हुए पूर्ण बजट नई सरकार बनने के बाद आपके समक्ष लेकर के आएंगे इस बार एक दिशान निर्वेशक बाते लेकर के देश की वित्न मंत्री निर्वाला जी हम सब के सामरे कल अपना बजट पेश करने वाली है साथियों मुझे विश्वास है कि देश नित्य प्रगति की नई ने उचाईयों को पार करता हुआ आगे बढ़ रहा है सर्वस परसी विकास हो रहा है सर्वांगिन विकास हो रहा है सर्वस समावेशक विकास हो रहा है यह याता जनता जनारदन के आशिरवात से दिरंपर बनी रहेगी इसी विश्वास के साथ फिर आप सभी को मेरा राम राम